और अब आईए आपको फीड़ा लिए चलते हैं राज्य सबाज जहां दिली सेबा बिल पर बहुत जारी है इस वक्त आम आदिपाजी के सांसद रागवचधा सुदन में बोल रहे हैं का प्रस्ताव लेकर कभी लिखते हैं मैतरी की रा बताने को सबको सुमर्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विद्वंच बचाने को भगवान हस्तिना पुराए पांडव का संदेशा लाए भगवान कहते हैं दो निया अगर तो आधा दो पर इसमें भी अधी तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर हसी न उड़ाएंगे पर दुर्योधन दुर्योधन वो भी दे न सका आशी समाज की ले न सका उल्टा हरी को बांधने चला जो असाध्य था उसे साधने चला जब नाश मनुच पर छाता है पहले विवेक मर जाता है सर इसमें दिल्ली बिल का सार है सर हम नियाई की गुहार लगाने आपके सामने आये हैं अपने हक मांगने आये हैं अपने हक से जादा मांगने नहीं आये सर मैं अपने वक्तव्य को तीन भाग में बांटता हूं पहला कि ये बि administrative log jam यानि की प्रशासनिक गति रोध दिल्ली में कैसे पैदा कर देता है सर पहला राजनेतिक धोका ये कहानी है सर 1977 से लेकर 2015 की 40 लगभग 40 साल का लंभा संघर्ष भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली में पूर्ण राज्य का दर्जास थापित करने के लिए किया 1977 में जब 3rd Metropolitan Council दिल्ली में था उसमें जनता पार्टी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा बनाएं लगातार पूर्ण राज्य की दर्जे की मांग करते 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 ये 1989 का लोग सभा का मैनिफेस्टों में बीजेपी का लाया ये लोग दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिलाने की मांग करते रहे करते रहे करते रहे यहां तक कि जब 1991 में कॉंगरेस की सरकार ने दिल्ली में विधान सभा का गठन किया उससे भी नापरियाप्त मांते होए लाल कृष्ण डवानी जी मदलाल फुराना जी सब बयान दर्ज कराए कि ये भी दिल्ली के साथ नियाई नहीं है दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना चाहिए और हम इसके लिए आंदोलन चलाएंगे और लगातार इन लोगों ने संघर्श किया आंदोलन किया सर 1998-1999 में फिर अपने मैनिफेस्टों में बीजेपी ने ये 1999 का मैनिफेस्टों है ये जारी करकर कहा कि हम दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देंगे पेज नमबर 132 पॉइंट नमबर 31 वी विल गिफ उन स्टेटूट टू डेली सर इन लोगों ने बड़ा अंदोलन चलाया संघर्श किया सडकों पे लाठियां काई के भीतर लाए और कहा कि दिल्ली को अधिकार देने की जरूरत है दिल्ली को पून राजी का दरजा भाजपा दिलाएगी यह भी बात खतम नहीं होती सर इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में बीजीपी ने कहा हम पून राजी का दरजा देंगे इनकी जून 2013 में नैशनल एक्जेकिटिफ की मीटिंग हुई उसमें मता पास करकर का हम दिल्ली को पून राजी का दरजा देंगे यहां तक कि इनके सांसद इनके सांसद डॉक्टर हर्चवरदन ने बयान दिया कि जब अधरनिये नरेंदर मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे हम दिल्ली को पून राजी का दरजा देंगे यह इन समने सर लगातार बाते कहीं और दिल्ली को पून राजी का दरजा दिलाने की मांग लगातार भारती जनता पार्टी दिल्ली वालों के सामने रखती रहें सर ये बिल सिर्फ सम्विधान का और लोगतंतर का अपमान नहीं है ये बिल लाल कृष्ण अडवानी जी का अटल बहारी वाजपाई जी का मदल लाल खुराना जी का सुश्मा सुराज जी का अरून जेटली जी का सब का अपमान करने का और उनके 40 साल के संधर्ष को नहरू ने ये बात रखी थी कि दिली को पूर्ण राजी का दरजा नहीं मिलना चाहिए मैं माननी ग्रह मंतरी जी से कहना चाहता हूं नहरू वादी मत बनिये अडवानी वादी बनिये वाजपाई वादी बनिये और दिली को पूर्ण राजी का दरजा देने का आज आपके साल में दिली में छे बार विधान सवा के चुनाव हो जेके छे चुनाव भारती जनता पार्टी बुरी तरीके जिहरी यह तक कि 2015 और बीज में आजाद भारत के टिहास की सबसे बड़े जनदेश की सरौर कार अर्विन केजरिवाल ने दिली में बनाई क्योंकि ये पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और राम आदमी पार्टी के आने के बाद ये जानते हैं कि अगले 25 साल भी ये लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे तो सरकार को नश्च करने का काम करें ना रहेगी सरकार और ना रहेगा चुनाव का महत्व ना रहेगा बास ना बजेगी बासुरी लेकिन मैं आज इस मन से भाचपा से अनुरोथ करूँगा कि कम से कम लाल कृष्ण अडवानी जी को नयाई दीजिए कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए दिल्ली को पूर्ण राजिका दरजा दीजिए सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिलेक संबिधानिक पाप है सर पहली चीज ये अब्यूज ओफ ओडिनेंस मेकिंग पावर्ज है आर्टिकल 123 जो संबिधान का देता संबिधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का AK Roy versus Union of India एक बड़ा महकपून लैंडमार्ग जज्जमन्ट है जिसने कहा कि ओडिनेंस सिरफ आपात कालीन और विशम परिस्थितियों में लाई जाएंगे एसी कौन सी आपात कालीन और विशम परिस्थितियों आ गई कि आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आठ दिन के बीतर बगलना पड़ गया दूसरा दूसरा सर दूसरा सर देखिये सर सर दूसरा सुप्रीम कोर्ट की दूसरा बिंदू ये सुप्रीम कोर्ट का अख्मान है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आठ दिन के भीतर पांच जज़ों के संविधानिक पीट के सरसम्मती के फैसले को बदल के आज भारतिय जन्ता पार्टी ने एक मेसेज दिया है कि हम Supreme Court को भी चैलेंज करते हैं Supreme Court के फैसले को भी नहीं मांगते आपको जो order जारी करना है करो हम चंद दिनों के अंदर ordinance लाकर उस फैसले को बदल दे They have challenged the majesty of the honorable Supreme Court Sir और मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि आज कल जो ordinance लाने की जो एक fetish इस सरकार ने देखी चाहे वो land acquisition बिल हो चाहे वो farm बिल हो चाहे ED के director का extension हो जो यह सारी चीज़े ordinances के माध्यम से इनोंने करी थी इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था Sir third बिंदू कि कैसे यह बिल संगिय धांचे को erode करता है हमारा भारत का संभिधान और सुप्रीम कोट का 2023 का 2018 का संभिधानिक पीट का फैसला कहता है कि दिल्ली के पास एक unique federal identity है unique constitutional identity है और भारत का संभिधान जो हमें संगिय धांचा देता है जो शक्तियां देता है उन शक्तियों को encroach करने का काम ये सरकार करती है हमसे अफसरशाई और तमाम शक्तियां चीन कर मैं आपको सुप्रीम कोट का वो एक वाक्य पढ़के सुनाना चाहूंगा the majority in the 2018 constitution judge bench held that while the NCT of Delhi could not be accorded with the status of a state the concept of federalism is applicable to Delhi हम पूराच नहीं है लेकिन फिर भी राज्य का दर्जा एक संग्य धांचे के परिपेश में दिल्ली को मिलता है उसके बाद सर इन लोगों ने तो कमाली कर दिया आज बिना संभिधानिक संचोधन लाए संभिधान को बदल दिया मात्र एक एक एक्ट ऑफ पार्लिमेंट से जो आज तक शायद भारत के प्यास में कभी नहीं हुआ सर इसके बाद सर इसके बाद ये बिल पार्लिमेंटरी अंडमाइन करता है प्रिंसिपल्स ओफ कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी को भारत का संबिदान कहता है सर कि पर्मिनेंट एक्जेगेटिव और पुलिटिकल एक्जेगेटिव मिलके लेजिसलेचर के प्रती जवाब देही होंगा ये प्रिंसिपल ओफ कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी है इसमें से permanent executive यानि कि अफसर शाही को छीन कर ये पूरी तरीके से collective responsibility का principle जिस पर सरकारे चलती है इस देश में उसे ध्वस्त करता है और आखरी बिंदू संविधानिक अपराद का ये triple chain of authority को तार-तार करता है सब triple chain of accountability ये होती है कि अफसर शाही की जवाब देई मंतरी को मंतरी की जवाब देई legislature को और legislature की जवाब देई जनता को इसमें से अगर आप अफसर शाही हटा देते हो तो फिर जवाब देई कि जो ये triple chain of accountability के द्वस्त हो जाती है तो ये काम करके सम्मिधानिक अपराद एक प्रकार से सरकार ने किया है सर मेरा आखरी भाग ये कैसे एक administrative हारा की रिए एक administrative गतिरोत पैदा करता है ये कहता है सिरफ उपराद जेपाल भी transfer posting करेंगे एक समीती के माध्यम से यानि कि अफसर आप मुख्यमंत्री के नहीं सुनेगा मंत्रियों के नहीं सुनेगा अगर अब दिल्ली में किसी के घर में बिजनी नहीं आरी पानी नहीं आरा किसी के बच्चे का स्कूल में दाखिला नहीं हो रहा तो वो उपराद जेपाल के पास जाएगा अपने मंत्री मुख्यमंत्री के पास नहीं जाएगा क्या लोग जानते है उपराजपाल कहा रहता, उपराजपाल कौन सी विदानसवा से चुनाब लड़ा, उपराजपाल ने कौन सा चुनाब जीता लेकिन सारी शक्तियां एक चुनी होई सरकार से निकालकर उपराजपाल को देता है यह आगे कहता है सर यह बिल कि हम LG को सोल डिस्क्रीशन देते हैं स्वयम के विवेक से फैसले देने की तमाम शक्तियां आज तक उपरा जपाल और गवर्नर काउंसल आफ मिनिस्टर्स की एड और एडवाइस से बाद दे थे लेकिन यह बिल उपरा जपाल को सूपर सीडिंग पावर्स देता है आगे सर यह बिल जितने भी बियूरोकराट्स है उन्हें एक जुडिशल अफॉरिटी बना देता है यह कहता है अफसर शायी तैकरेजी मंतरी का तैकरेशन गलत है और अगर अफसर को मंत्री का कोई फैसला पसंद नहीं आया तो अब सर्म मंत्री का फैसला लागू करने से मना कर सकते हैं और सर ये बिल अथोरिटी कमिशन और कॉर्परेशन बनाने की तमाम गठन करने की न्यूकती करने की शक्तियां सारी की सारी केंदर सरकार को दे देता है यानि कि सरकार की चाबी एक परकार से केंदर सरकार को हाथ में पकड़ा देता है सर मानिय ग्रैम मंतरी जी ने कहा था कि आम आदमी पार्टी एक सुपारी सी जितनी पार्टी है सुपारी जितनी छोटी सी पार्टी है सर ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो आजाद भारत के इतिहास का fastest growing political startup कहलाती है ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने तीन बार भाजपा को दिल्ली में आराया और दो बार 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़ी जनादेश की सरकार बनाई ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने पंजाब में भाजपा को लगबग शुन्ने पर लाकर खड़ा कर दिया ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो 10 साल में राष्टे पार्टी बनी ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसके 161 विधायत और 11 सांसद है और ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसका काम देखने के लिए First Lady of United States of America और United General के पूर प्रमुक बान की मून आते हैं सर, मैं आज अपने साथी जो आंधर प्रदेश और उरिसा की सरकार चलाते हैं उन्हें कहना चाहूँगा आपकी जरूर कुछ मजबूरिया रही होंगी जिसके चलते आपने ये फैसला लिआ इस सरकार के इस बिल का समर्थन करने में कुछ तो मजबूरिया रही होंगी युह ही कोई बेवफा नहीं होता लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ या आग जब लगेगी तो बहुत दूर तक जाएगी रात इंदोरी साथ का एक बड़ा मतपून शेयर है अगर खिलाफ है होने दो जान थोड़ी है ये सब धुआ है आस्मान थोड़ी है लगेगी आग तो आएंगे कई घर्जद में यहां सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है लेकिन जब आपके घर में आग लगेगी आमाद्मी पार्टी आपके साथ खड़ी होगी है मैं आपको विश्वाद दो लगा हो और सर मैंने इपनी बात शुरू करी थी माबारत के एक अंच से मैं समाब भी माबारत के एक कांच से करूँगा सर बीच कुरुक शेकर के मयदान में जब युदध प्रारंब होने वाला था तो युदीश्टर ने शंखनात करने से पहले एक घोशना करी और कहा कि यceğ धर्म करें और अगर कौरव सेना में कोई योद्धा है जिसे लगता है कि धर्म युदिश्टिर के साथ है पांडवों के साथ है तो आप कौरवों की सेना छोड़कर मेरी सेना में आईए मैं बाहें फेला कर आपका स्वागत करूँगा उस समय कौरवों का एक भाई युद्सू कौरव सेना छोड़कर पांडवों की ओर आया और पांडवों की ओर से युद लड़ा मैं उसी बात का जिकर करते हूए आज इस सदन में बैठे तमाम सांसदों को कहना चाहता हूँ हम लोग तमसल अस्टेट्स है जहां ज्यादा जिम्यदारी बनती है राज्यों के हकों की अधिकारों की रख्षा करने की मैं मांग करता हूँ आज आप लोग पार्ट्री लाइन से उपर उठकर विचार धारा से उपर उठकर संब्धान को बचाने के लिए लोगतंकर को बचाने के लिए इस बिल को हराईए आज ये इतना आसम बेदाने को और घ्यार कानूनी बिल्ला अगर ये सफल हो गया तो हो सकता है आज के बाद आने वाले समय में ये लोग देश में चुना भी ना कराएं चुना भी प्रक्रिया को खतम करने से बहुत बाँ शुक्रिए राघव चट्ठा को आप सुन रहे थे हैं आदनी पार्टी के ओर से वो बयान दे रहे थे संसद में और दिली सेवा बिल कैसे संगिय धांचे के ओपर एक हमला है ये कहना था राघव चट्ठा का उन्होंने महाभारत का जिक्र किया और ये कहा कि आज सभी लोग पार्टी लाइन से उपर उठकर इस बिल के खिलाफ वोट करें इससे पहले बीज़पी सांसर सुधानशुत रिवेदी ने आम आदमी पार्टी पर करारा बार किया काव संविधान की दुहाई देने वाली आपको पहले अत्याधिश परना चाहिए कभी कभी इनके दस वर्ष के अंदर चरित्र में इतना बदलाओ ये कहते हैं सबसे जल्दी सत्ता में आए महुदे मैं कहना चाहता हूँ भारती जन्ता पार्टी और जन्संग हम 1954 बने हमने 72 साल में कभी कांग्रेस समझाता नहीं किया नोंने 72 दिन में समझाता किया तब ये सत्ता में आए और इसलिए आज दिल्ली की जन्ता अपने को ठगा हुआ महसूस करती है और शायद दिल्ली के लोग ये कह रहे होंगे कि मैं समस्ता था वो कितने मासूम थे क्या से क्या हो गए देखते देखते जिनको पत्थर से हमने बनाया सनम वो खुदा हो गए देखते देखते और मैं एक और बात भी कहना चाहता हूं संशेप में मेरे विचार से इनको अध्यादेश पढ़ना चाहिए समिधान पढ़ना चाहिए और दिल्ली का अधिरियम पढ़ना चाहिए क्योंकि अपने को कहते सबसे पढ़े लिखे मुख्यमंत्री आज जब रागफ चठा बोल रहे थे तो उन्होंने महाभारत का जिक्र किया जिक्र तो रामायन का भी होना चाहिए जहां पर रावन की सेना को छोड़कर विभीशन ने राम का साथ दिया और फिर इस जंग का हश्र क्या हुआ वो सभी के साबने है बेरहाल कर लोग सुभा में अब इश्वास प्रस्ताव को लेकर भी चर्चा होनी है इस बीच एक और बड़ी खबर आ रही है लोग सुभा में कर राहूल गांधी अब इश्वास प्रस्ताव की चर्चा में भाग लेंगे राहूल गांधी कल दोपहर करीब बारा बजे लोग सुभा में अब इश्वास प्रस्ताव पर बोलेंगे इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दें राहूल गांधी अब इश्वास प्रस्ताव पर बोलेंगे उनकी सांसरी बहाल होने के बाद वो पहली मरतबा संसद में बोलेंगे और जब बोलेंगे तो सीधा no confidence motion पर अपनी राय रखेंगे जब थोड़ा पीछे जाएं और याद करें जब सरकार के खिलाफ 2019 के चुनाव से पहले no confidence motion लाया गया था तब भी राहूल गांधी ने सदन में भाशन दिया था ना सिर्व भाशन दिया था उसके बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को उन्होंने गले भी लगाया था अब जब वो no confidence motion पर बोलेंगे तो क्या बोलेंगे किस तरीके से react करेंगे ये देखने वाली बात होगी काल तो पहर 12 बजे लोग सुभा में राहूल गांधी का संबोधन है का लोग सुभा में राहूल गांधी बोलने बाले हैं आव विश्वास प्रस्टाव पर राहूल गांधी अपना बयान देंगे इस वक्त ये बड़ी खबर आपको बता दे इंडिया टीवी हर वक्त हर ज